Good morning everyone. तो चलिए जी शुरू करते हैं आज की क्लास। और आज हमने जो टॉपिक करना है that is cloud computing, right. तो आज हमने cloud computing स्टार्ट करना है और हम यहाँ पे ये देखेंगे कि भाई हमारे जो cloud computing के टॉपिक्स हैं वो हमारे क्या क्या होने वाले हैं, राइट। तो दो बुनियादी टॉपिक हैं, उन दोनों की बात करेंगे। और सबसे पहले हम ये देखेंगे कि भाई क्लाउड कितने टाइप का होता है। तो शुरू करते हैं आज की क्लास। तो सबसे पहले हम ये देखेंगे कि भाई क्लाउड क्या है। What is cloud? Is the on demand delivery of computing resources आप इसको कह सकते हो, या फिर क्लाउड रिसोर्सेज आप इसको कह सकते हो। ओके, सो ये इसका हो सकता है। इसमें दो बातें इंपॉर्टेंट हैं, over the internet with pay as you go, ये दो बातें इंपॉर्टेंट हैं, pay as you go pricing. तो ये है जी क्लाउड की डेफिनेशन या cloud computing की डेफिनेशन, ठीक है। ये बुनियादी डेफिनेशन है जो cloud computing की है हमारी, कि भाई cloud computing जो है वो ऑन डिमांड डिलीवरी है आपके क्लाउड रिसोर्सेज की over the internet with pay as you go model. अब आप कहेंगे सर बात नहीं समझ आई, तो बात ये है दोस्तों कि क्लाउड जो है बेसिकली 24/7 आप क्लाउड के रिसोर्सेज को कहीं से भी, पूरी दुनिया में कहीं भी आप बैठे हैं, आप फॉर एग्जांपल यहाँ दिल्ली में बैठे हैं, आप क्लाउड के किसी चीज को, वो चाहे वो चीज फिर कहीं भी रखी हो, चाहे फिर वो चीज यूएसए में रखी हो, चाहे वो चीज कहीं और रखी हो, आप उसको वाया इंटरनेट, इसीलिए ओवर द इंटरनेट कहना जरूरी है, इंटरनेट की हेल्प से आप उस चीज को एक्सेस कर सकते हैं। और जितनी देर आप उस रिसोर्स को इस्तेमाल करेंगे उतनी देर के पैसे आपको देने पड़ेंगे, ठीक है। पे एज यू गो का मतलब होता है जितना आप चलोगे या चलाओगे उतना आपको पे करना पड़ेगा। अगर आपने एक मिनट चलाया तो एक मिनट का पैसा देना पड़ेगा, एक घंटा चलाया तो एक घंटे का पैसा आपको देना पड़ेगा, और आप मंथली चला रहे हो तो मंथली प्राइस आपको देना पड़ेगा। तो ये क्लाउड की एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो आपको क्लाउड में बेनिफिट मिला। इससे पहले जो हमने आ, बात की कि भाई हमारे पास जो पास्ट में चीजें रही, जैसे कि हमारे पास क्या था, on premises इंफ्रास्ट्रक्चर हमारे पास था, right, on premises infrastructure. On premises infrastructure कब का था? जब मैंने आपको बताया था कि सन 2000 के आसपास जो है आपके पास ऑन प्रमाइसिस फिजिकली सब कुछ प्रेजेंट होता था, फिजिकली प्रेजेंट होता था, है ना, फिजिकली हार्डवेयर, फिजिकल हार्डवेयर आप कह लें, ये आपके पास प्रेजेंट होता था। फिर आपने क्या किया, आपने इसी इंफ्रास्ट्रक्चर को क्या कर दिया, वर्चुअलाइज्ड करके वर्चुअलाइजेशन आप लेकर आ गए। आपने कहा जी वर्चुअलाइजेशन कर देते हैं, ऐसा करने से हम इन रिसोर्सेज का बेहतर इस्तेमाल कर पाएंगे। फिर वर्चुअलाइजेशन के बाद क्या आया, वर्चुअलाइजेशन के बाद आया क्लाउड। और क्लाउड ने कहा हम वर्चुअलाइजेशन तो करेंगे ही, हम इन रिसोर्सेज को ये फ्रीडम देंगे कि पूरी दुनिया में आप कहीं भी बैठे हो आप क्लाउड के थ्रू उसे एक्सेस कर सकते हैं। जबकि अगर खाली एक वर्चुअल एनवायरनमेंट हो तो वो पॉसिबल नहीं था जब तक कि उसे ओवर द इंटरनेट ना लेकर आया जाए। तो एक्चुअली में जो वर्चुअलाइजेशन कॉन्सेप्ट है उसी को अगर आप ये समझें कि उसी में हमने एक पोर्टल बना के और इंटरनेट के थ्रू उसको प्रोवाइड करा दिया, तो उस चीज को हम क्लाउड कहते हैं। इस बात को आप ऐसे भी समझ सकते हो कि बैक एंड पे जो एज्योर क्लाउड हम पढ़ने जा रहे हैं, बैक एंड पे एज्योर के डेटा सेंटर में ये दोनों चीजें होती हैं। ध्यान से समझिए, एज्योर के डेटा सेंटर में असल में ये दोनों चीजें होती हैं। ऑन प्रमाइसिस इंफ्रास्ट्रक्चर भी होता है और उसको वर्चुअलाइज भी किया गया होता है, लेकिन आपको एक पोर्टल के थ्रू वो एक्सेस होके मिलता है, इसीलिए आप उसको क्लाउड कहते हैं। ट्राई टू अंडरस्टैंड। इसको आप ऐसे समझिए कि आपके पास आ, ये आ, कुछ सामान है, फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल आपके पास खाने बनाने की एक रेसिपी बताता हूँ कि भाई मैदा आपके पास है, है ना, और आलू आपके पास है, मसाले आपके पास है। अब आपने क्या किया, आलू को बॉईल किया, मैदे को भी आपने मैश किया पानी में, उसको मैदे का वो बनाया आटे जैसा, और मसाले आपने मिक्स किया बॉईल आलू करके, और उसके बाद इन मिक्स आलूओं को आपने इसमें भर दिया, इसके बना के, और आपने उसको फ्राई कर दिया। तो वो जो चीज बन के आई उसको फिर मैदा आलू का मिक्सचर नहीं बोलेंगे, उसको समोसा बोलेंगे। And samosa is a new variety, right. अब ना तो उसमें ये पता चलेगा मैदा का है, ना उसमें ये पता चलेगा आलू का है, बिकॉज उसकी पूरी कंडीशन बदल दी आपने। ऑल्दो वो बना इन्हीं चीजों से है, लेकिन अब उसकी एक नई डेफिनेशन आ गई कि भाई ये समोसा है, राइट। सिमिलरली गाइज, ये जो ऑन प्रमाइसिस इंफ्रास्ट्रक्चर है, इसमें वर्चुअलाइजेशन करने के बाद और उसको यूजर्स को इंटरनेट के थ्रू एक पोर्टल के हवाले से उसको एक्सेस कराने के बाद वो जो चीज कहलाती है वो क्लाउड कहलाती है। Try to understand the concept. यानी कि बुनियादी तौर पे एज्योर के अंदर क्या हो रहा है, एज्योर के अंदर फिजिकल हार्डवेयर भी अवेलेबल है और वो वर्चुअलाइज भी किया गया with the help of Hyper V.
लेकिन उसको एज्योर ने क्या किया, उस पूरे डेटा सेंटर को बाद में एक पोर्टल के थ्रू, जिसे एज्योर कहा गया, एज्योर पोर्टल कहा गया, उन्होंने अपने यूजर्स को अवेलेबल करा दिया और बोला कि भाई यहाँ पे लॉगिन करके आप मेरे रिसोर्सेज का इस्तेमाल कर सकते हैं। And that service is known as cloud. Got the point कि क्लाउड क्या है, ये बात समझ पा रहे हो आप लोग? पहले ये बताइए, ये बात समझ आ रही है कि क्लाउड कैसे बना या कैसे होता है, असल में बैक एंड पे क्या होता है? बैक एंड पे सारी चीजें होती हैं, आपको इंटरनेट के थ्रू मिलती हैं, ठीक है। अब यहाँ पे अगर मैं इसी डेफिनेशन पे वापस आऊँ तो इस डेफिनेशन के according cloud computing is the on demand delivery. On demand delivery का मतलब है आप जब चाहते हैं, जहां से चाहते हैं, आपको वो सर्विस मिलेगी। और delivery of cloud resources over the internet, यानी कि इंटरनेट के थ्रू ही आपको मिलेगा। ये याद रखिएगा, this is the only disadvantage, only disadvantage of cloud that internet is mandatory. बिना इंटरनेट के क्लाउड एक्सेस नहीं किया जा सकता आज की तारीख में। कल को क्या होगा नहीं पता, लेकिन आज की तारीख में बिना इंटरनेट के क्लाउड एक्सेस नहीं कर सकते। ये अकेला एक डिसएडवांटेज है क्लाउड का कि क्लाउड एक्सेस करना है तो इंटरनेट होना ही चाहिए। ये बात समझ आ रही है? तो over the internet with pay as you go, pay as you go की वजह से ही आज सारी दुनिया क्लाउड पे आना चाहती है। आज सारी दुनिया क्लाउड पे आना चाहती है क्योंकि पे एज you go एक ऐसा मॉडल है, आप जितनी देर इस्तेमाल करेंगे उतनी देर के पैसे आपको देने हैं। एक हजार से पांच हजार रुपए में आप पूरे महीने क्लाउड में स्टोरेज का इस्तेमाल कर सकते हैं और आप किसी कंपनी के लिए वेबसाइट बना सकते हैं। पांच हजार दस हजार रुपए में बहुत बढ़िया वेबसाइट बन जाएगी और आपका कोई खर्चा नहीं आएगा। घर बैठ के एक लैपटॉप की हेल्प से आप सारा काम कर पाएंगे। आपको स्टोरेज चाहिए स्टोरेज मिल जाएगी, डेटाबेस चाहिए डेटाबेस मिल जाएगा, कोई लाइसेंस का पंगा नहीं है, कोई पंगा किसी चीज का नहीं। तो ये एक बहुत अच्छी चीज है जो क्लाउड आपको दोस्तों प्रोवाइड कराता है। तो क्लाउड के अपने बहुत सारे एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस होते हैं, ठीक है। तो पहले तो ये लिख लें what is cloud, फिर मैं बताता हूं कि क्लाउड के फीचर्स यानी कि एडवांटेजेस क्या हैं। लिख लिया, चलिए तो अब लिखते हैं फीचर्स ऑफ क्लाउड, है ना। क्लाउड के पांच बुनियादी फीचर्स होते हैं। फीचर्स ऑफ cloud computing आप कह सकते हो। cloud computing के पांच बुनियादी फीचर होते हैं। पहला फीचर जो सबसे पॉपुलर है इसका, that is on demand सेल्फ सर्विस, ये एक पॉपुलर फीचर है क्लाउड का। दूसरा जो पॉपुलर फीचर है that is broad network access. बताऊंगा क्या होता है ब्रॉड नेटवर्क एक्सेस। तीसरा जो फीचर है क्लाउड का दैट इज रिसोर्स पूलिंग। चौथा जो फीचर है क्लाउड का दैट इज मेजर्ड सर्विस। और पांचवा जो फीचर है दैट इज इलास्टिसिटी। ये पांच फीचर्स होते हैं क्लाउड के, या ये कह लें कि क्लाउड ये पांच चीजें आपको देता है, ये पांच आ, खासियतें हैं क्लाउड के पास जिसकी वजह से क्लाउड को इतना पसंद किया जाता है। उनमें जो पहला फीचर है that is on demand self service. इससे क्या मतलब है? इससे ये मतलब है दोस्तों कि आप गूगल को, जो आप जीमेल आईडी चलाते हैं वो एक्चुअली क्लाउड से ही आपको मिलती है, गूगल क्लाउड से। तो वो जो जीमेल आईडी है उसको आप रात के दो बजे ओपन कर लो, अभी सुबह टेन ए एम पे ओपन कर लो, नाइट में नाइन पी एम पे ओपन कर लो, एनी टाइम आप उसको ओपन करो, वो जब आप जीमेल आईडी ओपन करोगे आपको तब आपका जीमेल का एक्सेस मिल जाएगा, आपको आपके इनबॉक्स में सारे मेल्स नजर आएंगे। यानी ट्वेंटी फोर इंटू सेवन ये सर्विस अवेलेबल है, आप जब चाहें जहां से चाहें अपनी क्लाउड पे जाके, क्योंकि जीमेल क्लाउड पे ही है। इसका एक और एग्जांपल अगर स्टोरेज का ले ले तो गूगल ड्राइव आता है, गूगल ड्राइव तो जी ड्राइव जिसे कहते हैं, तो गूगल ड्राइव जो है वो भी क्लाउड सर्विस है। तो आप उसे जब चाहें जहां से चाहें इस्तेमाल कर सकते हैं। That is on demand self service. Cloud का ये फीचर है कि वो सर्विस पूरी दुनिया से कहीं भी किसी भी टाइम आप एक्सेस कर सकते हैं। सेकंड जो अच्छा फीचर है that is broad network access. इसका मतलब ये है कि आप जीमेल को चाहे तो अपने मोबाइल से देखें, आप अपने मोबाइल फोन में लॉगिन कर लें, आप अपने टैबलेट में लॉगिन कर लें, आप अपने टीवी के अंदर, स्मार्ट टीवी के अंदर लॉगिन कर लें, आप अपने लैपटॉप में लॉगिन कर लें, आपको आपका जीमेल एक जैसा दिखेगा, सब में सेम इंफॉर्मेशन नजर आएगी। जो इनबॉक्स आपको मोबाइल में नजर आ रहा होगा, जो मेल आपको अपने मोबाइल में नजर आ रही होंगी, सेम मेल आपको टीवी या फिर लैपटॉप पर भी नजर आ रही होंगी। That is broad network access. आप कहीं से भी उसको इस्तेमाल कर सकते हैं, उसको एक्सेस कर सकते हैं, बस शर्त यही है कि उस डिवाइस में इंटरनेट होना चाहिए। तो ये भी एक अच्छा फीचर है क्लाउड का। तीसरा अच्छा फीचर ये है कि रिसोर्स पूलिंग। आपके पास एक सर्वर है जो कि छोटा सर्वर है, जिसके पास दो जीबी की रैम है, और आप बड़ा सर्वर चाहते हैं तो क्लाउड में ये पॉसिबिलिटी है कि दो जीबी के साथ दो जीबी मिला के वो आपको एक चार जीबी का सिंगल सर्वर दे दे। ये क्लाउड के पास पॉसिबिलिटी है कि वो आपको एक बड़ा सर्वर प्रोवाइड करा दे चार जीबी का। और वो ये कैसे कर पा रहा है? रिसोर्स पूलिंग के बेस पे कर पा रहा है। वो रिसोर्सेज को जोड़ देता है या जोड़ा जा सकता है और उनको बना के एक पावरफुल सिस्टम बनाया जा सकता है। That resource pooling is also possible. Even if you have multiple resources, आपके पास मल्टीपल सर्वर हैं, आप उनको भी एक सिंगल सर्वर की तरह पूल करके या उनको क्लस्टर बना के यूटिलाइज कर सकते हैं। That is known as resource pooling, कि आप उनका एक पूल क्रिएट कर सकते हो, एक क्लस्टर क्रिएट कर सकते हो। क्लस्टर मतलब ग्रुप क्रिएट कर सकते हो। उस ग्रुप का क्या फायदा होगा कि एक साथ तीन सर्वर सर्विस दे रहे हैं, अगर एक सर्वर खराब भी हो गया तो दो सर्वर तो अवेलेबल है मेरे कस्टमर के पास जो मेरे कस्टमर को सर्विस दे रहे होंगे। That is pooling, resource pooling. बात समझ आ रही है बात? फिर है मेजर्ड सर्विस। मेजर्ड सर्विस का मतलब क्या है? मेजर्ड सर्विस का मतलब है दोस्तों कि आप क्लाउड में जो भी काम कर रहे हो, आपके सर्वर पे कितना ट्रैफिक आ रहा है, डेली कितने लोग आपकी वेबसाइट एक्सेस कर रहे हैं, हर एक चीज क्लाउड में कैलकुलेट यानी कि मेजर्ड की जा सकती है। आप हर एक चीज यानी कि घंटे के हिसाब से, मिनट के हिसाब से आप चेक कर सकते हो कि मेरे क्लाउड पे, मेरे नेटवर्क पे, मेरे सर्वर पे कितना ट्रैफिक आ रहा है, कितने लोग एक्सेस कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल, मैं जब हम हॉट स्टार पे टीवी वो देखते हैं, मैच देखते हैं डिज्नी हॉट स्टार पे, तो उस वक्त क्या होता है, ऊपर दिखा रहा होता है 1.2 crore people watching this match live, right. तो वो 1.2 करोड़ जो दिख, देख रहे हैं लोग एक साथ, वो क्या है? वो मेजर सर्विस है, क्योंकि क्लाउड पे वो काम हो रहा है, इसीलिए हॉट स्टार एडब्ल्यूएस को ही इस्तेमाल करता है। तो यहाँ पे मेजर सर्विस जो है वो इसका मतलब ये है कि जितने भी यूजर इस्तेमाल कर रहे हैं, हैंड टू हैंड वो रिजल्ट दे रहा है कि 1.2 crore people are watching live, right. तो ये चीज आपको मेजर सर्विस में मिलती है। क्लाउड में आप हर चीज को मेजर कर सकते हैं, आपकी जो भी सर्विस के पैरामीटर हैं सारे के सारे मेजरेबल होते हैं। आप उनका लाइव स्टैट्स देख सकते हैं किस टाइम पे किसका क्या फिगर आ रहा है। पांचवा पॉइंट है इलास्टिसिटी। इसका मतलब है आपको जब भी जरूरत है अपने रिसोर्सेज को एक्सपेंड करने की, आपको दो जीबी कम लग रहा है चार जीबी करना है, आपको चार जीबी कम लग रहा है आपको आठ जीबी का सर्वर बनाना है, आप कभी भी उसी सर्वर को नया बनाने की जरूरत नहीं है, उसी सर्वर की कैपेसिटी को बढ़ा सकते हैं, उसी स्टोरेज की कैपेसिटी को बढ़ा सकते हैं। क्लाउड में आपने जो भी चीजें ली हैं वो सारी की सारी इलास्टिक होती हैं। इलास्टिक का मतलब होता है जो अपनी कैपेसिटी को सुविधा के अनुसार, जरूरत के अनुसार बढ़ा सके या घटा सके।
उस चीज को इलास्टिसिटी कहा जाता है। तो आपके सर्वर फॉर एग्जांपल आपको छोटा पड़ रहा है, आपको उससे बड़ी पावर का सर्वर चाहिए था, आप उसी सर्वर की कैपेसिटी को बढ़ा सकते हैं, नया बनाने की जरूरत नहीं है यहाँ पे। तो ये पांच बुनियादी फीचर हैं क्लाउड के, ये समझ आ गए? नहीं, रिसोर्स पूलिंग और इलास्टिसिटी सेम नहीं है। रिसोर्स पूलिंग में आप रिसोर्सेज को ऐड करने की सुविधा आपको मिलती है। आप इलास्टिसिटी का कॉन्सेप्ट ऑटो स्केलिंग का कॉन्सेप्ट होता है और रिसोर्स पूलिंग का कॉन्सेप्ट क्लस्टर का कॉन्सेप्ट होता है, दोनों अलग होते हैं, ठीक है, सेम नहीं है दोनों चीजें। चलिए अच्छी बात है, अब आते हैं जी अगले टॉपिक पे। तो ये बुनियादी बात थी दोस्तों जो क्लाउड की, जिनको आता था उनका रिवाइज हो गया होगा, जिनको नहीं आता था उनको दो तीन दफा ये वीडियो देखना है, बिकॉज उनको ये बातें पता होनी चाहिए जो हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं, राइट। अब आते हैं जी आ, अगले टॉपिक पे, that is types of cloud. अब मैं आपसे पूछता हूं, आपके अकॉर्डिंग कितने तरीके के क्लाउड होते हैं? देखिए तीन तरह के बुनियादी तौर पे क्लाउड होते हैं, जिसमें कि जो पहला क्लाउड है that is public cloud. याद रखिएगा, first cloud cloud is public cloud, second cloud is private cloud and third cloud is hybrid cloud. Cloud बुनियादी तौर पे तीन तरीके का होता है, बात समझ आ रही है? Cloud is of three types, public cloud, private cloud and hybrid cloud. लिख लिया। अब यहां पे public cloud के बारे में आप एक बात लिख सकते हो कि public cloud is open to all, ये सबके लिए अवेलेबल होता है, is open to all, right. Private cloud को आप कह सकते हो ओन्ड बाय वन ऑर्गेनाइजेशन या private organisation, developed for their own use, ये आप लिख सकते हो, right. Hybrid cloud is nothing but a combination. Hybrid cloud क्या होता है? कुछ नहीं होता है, एक public cloud और एक Private cloud अगर दोनों कहीं इस्तेमाल हो रहे हैं, कम से कम एक एक होना चाहिए, एक से ज्यादा हो सकते हैं। अगर एक public cloud और एक Private cloud किसी एनवायरनमेंट में दोनों यूज हो रहे हैं, that cloud is known as hybrid cloud. यानी Hybrid cloud अलग से कुछ भी नहीं होता है। पहली बात तो ये है, Hybrid cloud कुछ नहीं होता है।
ठीक है, ये कोई अलग से क्लाउड नहीं होता है। पहली बात तो ये क्लियर कर लें अपने दिमाग में। अब आते हैं public cloud पे। Public cloud is open to all. इससे क्या मतलब हुआ? हम जो एज्योर पढ़ रहे हैं वो public cloud है या Private cloud है? What do you think? हम जो पढ़ रहे हैं वो public cloud है या Private cloud है? बिल्कुल सही आपने फरमाया कि ये जो है public cloud है। Microsoft Azure, AWS, GCP, Alibaba cloud, Oracle cloud infrastructure, ये सारे के सारे public cloud हैं। इसके अलावा भी और हो सकते हैं, जैसे कि, अ, पॉपुलर यही है, ठीक है, ये पॉपुलर है। तो ये जो क्लाउड है ये सारे के सारे public है, सारे के सारे public है, यानी इनको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। Private cloud की बात करूं तो Private cloud एक ऐसा क्लाउड होता है जो कोई कंपनी अपने इस्तेमाल के लिए बनाती है, सबके इस्तेमाल के लिए नहीं बनाती। जैसे एरिक्सन का अपना क्लाउड है, एरिक्सन ने अपने लिए बना रखा है, नोकिया ने अपने लिए अपना क्लाउड बना के रखा हुआ है जिसमें वो अपना डेटा रखती है कंपनी का। इवन एच डी एफ सी का अपना क्लाउड है, आ, आ, और जो है आपकी ये जो नो कंपनी है हुआवे का अपना क्लाउड है, है ना, आईबीएम का अपना क्लाउड है, डेल का अपना क्लाउड है। तो इनके जो क्लाउड होते हैं that is known as private cloud, ठीक है, ये अपने लिए बनाते हैं। तो Private cloud का जो एक कॉमन एग्जाम्पल है, Private cloud अगर आप बनाना चाहते हो तो उस क्लाउड का एग्जाम्पल है ओपन स्टैक। ओपन स्टैक जो है वो एक Private cloud बनाने का प्लेटफॉर्म है। आप इसके थ्रू अपना Private cloud डेवलप कर सकते हो अपनी कंपनी के लिए। अगर आप भी अपना Private cloud बनाना चाहते हो, ओपन स्टैक की हेल्प से आप अपना Private cloud, खुद का क्लाउड बना सकते हो, ठीक है। तो उसके लिए जो सर्विस इस्तेमाल की जाती है या जो टूल इस्तेमाल किया जाता है that is known as open stack, ठीक है। अब आते हैं जी Hybrid cloud पे। Hybrid cloud नथिंग, अगर कोई कंपनी कुछ हिस्सा public cloud में यूज कर रही है और कुछ कामों के लिए Private cloud को यूज कर रही है, तो ऐसी कंपनी को या ऐसे क्लाउड को उस कंपनी के अंदर जो यूज किया जा रहा है उसको Hybrid cloud कहा जाता है। सिंपल है, बहुत सिंपल है, ठीक है। अब मैं आपको इसे आसान भाषा में समझाता हूं कि असल में इन क्लाउड में बुनियादी तौर पे क्या फर्क है या क्या नहीं है, ठीक है। हम इस बात को देखते हैं। तो देखिए दोस्तों, आप public cloud की और Private cloud में फिलहाल हम कंपेयर करते हैं कि भाई क्या फर्क है, क्या फायदे हैं, क्या नुकसान है, है ना। इसको आसान भाषा में एक एग्जाम्पल से समझते हैं और आपको सारी बातें अपने आप समझ आ जाएँगी। फॉर एग्जाम्पल, आपने दिल्ली से गुड़गांव तक अपने ऑफिस जाना है, आपने दिल्ली से गुड़गांव अपने ऑफिस जाना है और आप ऑफिस जाने के लिए जनरली जो है आप मेट्रो ट्रेन का इस्तेमाल करते हैं या फिर डीटीसी की बस का इस्तेमाल करते हैं। चाहे बस हो चाहे मेट्रो हो, ये क्या कहलाते हैं? Public ट्रांसपोर्ट कहलाते हैं, Public ट्रांसपोर्ट। आप दिल्ली से गुड़गांव अपने ऑफिस Public ट्रांसपोर्ट से जाते हैं, जिसमें कि मैं ऐसा एज्यूम करता हूं कि आप मेट्रो से जाते हैं। अगर दिल्ली से गुड़गांव आप मेट्रो से जा रहे हैं और लेकिन आप गुड़गांव नहीं गए आज, आज आप उतर गए मेट्रो से पहले ही सिकंदरपुर पे, सिकंदरपुर मेट्रो स्टेशन पे आप उतर गए, आपने कहा मुझे कुछ काम है मैं सिकंदरपुर उतर रहा हूं, तो क्या आपका टिकट गुड़गांव तक का लगेगा? आप तो मेट्रो कार्ड यूज कर रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल आपने जो मेट्रो कार्ड होता है, तो आप अगर सिकंदरपुर मेट्रो स्टेशन पे उतर गए तो आपका जो बिल कटेगा, जो आपका प्राइस लगेगा, वो सिकंदरपुर मेट्रो स्टेशन तक का लगेगा। अगर आप गुड़गांव तक जाते हैं तो फॉर एग्जाम्पल आपके पचास रुपए लग रहे हैं और सिकंदरपुर तक आपके पैंतीस रुपए लग रहे हैं। आप अगर सिकंदरपुर उत-, उतरोगे तो आपको पैंतीस रुपए कार्ड में से कटेंगे और आप अगर गुड़गांव उतरते हो तो आपके पचास रुपए कटेंगे, हम ऐसा मान लेते हैं। यानी कि जितना मैं चल रहा हूं पे एज you go, जितना मैं चल रहा हूं मुझे उतना पे करना पड़ रहा है। अब दिल्ली से गुड़गांव जाने के लिए क्या मुझे मेट्रो की कोई सब्सक्रिप्शन लेनी पड़ेगी जो पांच हजार रुपए की आएगी या पचास हजार रुपए की आएगी? या फिर ऐसा होगा कि अगर मेट्रो खराब हो गई, फॉर एग्जाम्पल मेट्रो खराब हो गई रास्ते में, तो क्या मेट्रो का ड्राइवर निकल के ये कहेगा भाई एक काम करो सभी लोग सौ सौ रुपए मिलाओ और हजार लोग बैठे हैं और जितना बिल बनेगा उससे मैं मेट्रो ठीक करवाता हूं फिर मैं आगे लेके जाऊंगा? क्या मेट्रो खराब होने पे पैसे आपको देने पड़ते हैं? आप कहोगे नहीं देने पड़ते। क्या मेट्रो का रखरखाव आपको करना पड़ता है? आप कहोगे नहीं करना पड़ता। क्या मेट्रो में एसी के लिए अलग से पैसे देने पड़ते हैं? आप कहोगे नहीं देने पड़ते। क्या मेट्रो में जब सिक्योरिटी चेक होती है, स्टेशन पे साफ सफाई होती है, उसका खर्चा आपसे लिया जाएगा? आप कहते हो नहीं लिया जाएगा। आपको फिर क्या पे करना है भाई? आप जहां तक दिल्ली से और जिस भी स्टेशन तक गए आपको सिर्फ वहां तक का किराया देना है, बाकी सारी मेंटेनेंस, सारा खर्चा किसका है? जो दिल्ली मेट्रो को चला रहे हैं उनका है ये खर्चा, मेंटेनेंस सब कुछ किसका है? जो उसको चला रहे हैं। आपका पर्पस क्या था? क्या आपका पर्पस ये था मुझे मेट्रो में आधा घंटा जो है बिताना है, आधा घंटा टाइम पास करना है? नहीं, आपका पर्पस था ऑफिस जाना। क्या आप ऑफिस पहुंच गए? जी हाँ, आप ऑफिस पहुंच गए, करेक्ट है। अब दूसरी तरफ आपने अगले दिन प्लान बनाया, यार कल से मैं मेट्रो में नहीं जाऊंगा, मैं अपनी गाड़ी से जाना चाहता हूं, पर गाड़ी मेरे पास है नहीं, राइट?
तो लेकिन आपके दिल में आ गई कि अब मुझे अपनी कार से जाना है, तो आपने क्या करा, आप शोरूम में गए, शोरूम में जाके आपने कहा साहब मुझे जो है एक कार दे दीजिए, आप सुजुकी दे दीजिए। सुजुकी कौन सी आती है वो, असेंट, असेंट आती है, कौन सी आती है, असेंट आती है। तो आपने कहा साहब मुझे सुजुकी दे दे, असेंट जो भी है, जिस भी कंपनी की है, है ना, होंडा की असेंट आती है आई थिंक, जो भी कंपनी है, खैर मैं गाड़ी चलाता नहीं, मुझे आइडिया नहीं है ना, तो चले जो भी मान लें आप। तो अब आपने कहा साहब मुझे गाड़ी दे दें, उन्होंने कहा जी मिल जाएगी। उन्होंने कहा, आपने कहा कितने की है, उन्होंने कहा दस लाख रुपए की। आपने दस लाख रुपए दिए, गाड़ी ले ली। अब क्या दस लाख रुपए जो गाड़ी आपने ले ली, तो क्या अब ये गाड़ी आ, ऐसे ही चलती रहेगी दस लाख रुपए जब तक इसके पूरे नहीं होंगे? नहीं, लाते के साथ ही आपको उसमें पेट्रोल डलाना पड़ेगा, और वो पेट्रोल रेगुलर आपको डलाना पड़ेगा जब जब आपको जाना है और पेट्रोल खत्म हो रहा है, यानी आपका आगे भी खर्चा होना है। आपकी गाड़ी पंचर हो गई तो क्या अब आप ये कहोगे जैसे मेट्रो वाले खुद ठीक कराते हैं, होंडा वाले ठीक करा के देंगे पंचर, मैंने दस लाख रुपए की गाड़ी खरीदी है, पंचर तो होंडा वाले लगा के देंगे? नहीं, कौन लगाएगा? आप खुद लगाएंगे। मेंटेनेंस किसकी हो गई? आपकी खुद की हो गई। मेंटेनेंस भी आपकी, खरीदी भी आपने, चला भी आप रहे हो, पेट्रोल का खर्चा भी आपका, ड्राइव कौन कर रहा है? ड्राइव भी आप खुद कर रहे हो। कल को गाड़ी में कुछ भी टूट फूट हो गई, कौन ठीक कराएगा? आप कराओगे, सर्विस भी आप कराओगे। गाड़ी खराब है, खराब पड़ी है तो पड़ी रहेगी जब तक आप ठीक नहीं कराओगे। This is the difference between public and private cloud. इसी एग्जाम्पल में सारी बातें लिखी हैं। आप जब public cloud इस्तेमाल करेंगे दोस्तों तो आपको कोई खर्चा नहीं देना, सिवाय इसके कि जितनी देर आपने रिसोर्स इस्तेमाल किया है उस हिसाब से आप पे कर दें, बस। इसके अलावा सारी हेडेक किसकी है? Public cloud प्रोवाइडर की है। वो ही ठीक करा के देगा, वो ही सब कुछ करेगा, मेंटेनेंस करके देगा, कोई दिक्कत आएगी तो करके देगा, हर चीज वो हैंडल करके देगा, आपको तो बस किराया देना है। इसका एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल और भी दिया जाता है। वो एग्जाम्पल क्या है कि भाई आपके घर में आपको टीवी चलाना है या आपको फैन चलाना है तो कैसे चलेगा? इलेक्ट्रिसिटी चाहिए। अब इलेक्ट्रिसिटी के भी दो मेथड हैं आपके पास। एक तो ये है कि आप सरकारी लगा लो और उसमें आपका एक मीटर लग जाएगा और जितनी बिजली आप खपत करोगे उस मीटर में उतना बिल आता रहेगा। और दूसरा ये है कि आप अपना एक पर्सनल जनरेटर लेके आ जाएं और जनरेटर में पेट्रोल डाल के चलाते रहें। आप कौन सा प्रेफर करते हो? ऑफ कोर्स आप मीटर वाला प्रेफर करते हो, जितनी देर चलाना है दे दो, बाकी कोई हेडेक नहीं, कोई खर्चा नहीं। जनरेटर लाओ पहले पचास हजार रुपए का, पेट्रोल डालो, फिर उसमें जो है मेंटेनेंस करो, जनरेटर आवाज भी करेगा, खराब भी होगा, सौ दिक्कतें होंगी। तो ये जो जनरेटर है ये आपके Private cloud की तरह है, और ये जो इलेक्ट्रिसिटी मीटर आपका लगता है और सरकारी कनेक्शन आता है, that is known as public cloud. ये बुनियादी फर्क है दोस्तों Public और Private cloud में। तो Private cloud के बहुत सारे आप कह सकते हैं नुकसान है in comparison to public cloud, पर फायदे भी हैं। अब फायदे की बात, भाई कंपनियाँ क्यों लगा रही हैं Private cloud अगर Private cloud में इतने नुकसान है, अगर मेंटेनेंस हमने करनी है, अगर सारी चीजें हमने करनी है। फिर मैं आपको एग्जाम्पल से ही समझाता हूँ। आप एक बात बताएँ, वो लोग बेवकूफ तो नहीं है जो दिल्ली से गुड़गांव अपनी कार से जाते हैं, जा तो वो भी सकते हैं ना आ, मेट्रो से। आप मुझे ये बताएँ, जो लोग दिल्ली से गुड़गांव अपनी कार से जा रहे हैं, जा तो वो भी सकते हैं मेट्रो से, उन्हें भी पता है मेट्रो से कैसे जाना है, उन्हें भी पता है बस से कैसे जाना है, पर वो अपनी कार से क्यों जाते हैं? Just because of privacy, just because of security. Metro में आपकी जेब काटी जा सकती है, आपके साथ बदतमीजी की जा सकती है, मेट्रो में आपके जो है सामान चोरी किए जा सकते हैं, आपकी किसी से लड़ाई हो सकती है, बट इन चीजों के चांसेस कम हो जाएँगे, बिल्कुल ना तो मैं नहीं कहूँगा, बट मिनिमम हो जाएँगे जब आप अपनी कार से ट्रैवल करेंगे। आपकी अपनी कार के अंदर ही गाड़ी चलाते हुए जेब कट जाए, ये लगभग अजीब सी बात होगी, राइट। फिर तो यही हो सकता है कि फिर आपकी जो है कार की सीट नहीं आपकी जेब काट ली हो, यही हो सकता है, क्योंकि अपनी कार में बैठ के आपकी जेब नहीं कट सकती। You are more secure inside your own car, but public transport में आप सिक्योर नहीं है, कहीं ना कहीं आप पब्लिकली बैठे हैं, आपकी जिम्मेदारी आपके हाथ में है, अनाउंसमेंट भी कर दी जाती है, यात्री अपने स्व, अपने सामान की सुरक्षा स्वयं करें, हैं। तो ये चीज है। अब नितेश सिंह ने कहा एक्सीडेंट भी हो सकता है कार में। जनाब एक्सीडेंट तो किसी का भी हो सकता है। अभी उड़ीसा के अंदर एक ट्रेन हादसा हुआ, वो तो किसी की public नहीं थी, वो Private ट्रेन नहीं थी, वो तो सरकारी ट्रेन थी, तो वो सरकारी ट्रेन भी तो हादसे का शिकार हो सकती है, मेट्रो ट्रेन भी तो हादसे का शिकार हो सकती है। अभी हिमाचल के अंदर बस गिर गई पहाड़ में, वो तो सरकारी बस थी, तो वो किसी के साथ भी हो सकता है, वो public cloud में भी रहेगा वो चीज, उसका जो आप कह सकते हैं चांसेस, और Private cloud में भी है वो चांसेस सर हर जगह होंगे। वो ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपकी अपनी कार के साथ है और आप हंड्रेड परसेंट सिक्योर हैं मेट्रो के अंदर। इवन एयरप्लेन, एयर क्या बोलते हैं उसको, एरोप्लेन के अंदर भी लोग सिक्योर नहीं है, हवाई जहाज भी क्रैश हो जाते हैं, नेपाल के पोखरा में क्रैश हुआ, राइट। तो ये ऐसा नहीं है कि ये चीज, ये तो कहीं भी हो सकती है, बट हमने और चीजें भी देखनी है, राइट। हमने और चीजें भी देखनी है कि इकोनॉमिकल कौन सा है, बेनिफिशियल कौन सा है, वो सारी चीजें देखकर। बट अगर आप ये कहते हैं कि नहीं जी मेरी मेन जो प्रायोरिटी है वो प्राइवेसी है और सिक्योरिटी है, अगर आपकी टॉप प्रायोरिटी ये है, then go with private cloud. आप Private cloud के साथ जाइए क्योंकि वहाँ आपका कंट्रोल ज्यादा होगा। बात को समझिए, Private cloud में आपका कंट्रोल हमेशा ज्यादा होगा, more control over the resources. Private cloud में लिख लीजिएगा, more control over the resources, आपका रिसोर्सेज के ऊपर ज्यादा बेहतर कंट्रोल होगा। कैसे भाई, एक बात बताएं, आपको मन कर रहा है यार मेरा दोस्त मेट्रो के नीचे खड़ा है, बिल्कुल जस्ट आपको कहीं सड़क मेट्रो पे से दिख गया, फॉर एग्जांपल मेट्रो चल रही है पिलर के ऊपर, आपको दिखा आपका दोस्त नीचे खड़ा, आपको हाथ हिला रहा है। अब आप कहते हो भाई मेट्रो रोको, मेट्रो रोको, मेरा दोस्त खड़ा है, मैंने मिलने जाना है। क्या मेट्रो आपके कहने से रुकेगी? कभी नहीं रुकेगी। आप कहोगे अरे रुको रुको रुको, स्टेशन पे मेरा बैग रह गया, दरवाजे बंद हो गए। क्या मेट्रो आपके लिए दरवाजे खोल देगी? नहीं खोलेगी। मेट्रो चल गई तो चल गई, राइट। आप कहते हो रुको जरा दो मिनट रुक जाओ, मैं जरा पानी की बोतल लेके आ जाता हूँ, दो मिनट मेट्रो को ऐसे ही खड़ा रखो। क्या मेट्रो आपके लिए वेट करेगी? नहीं करेगी। बट आपकी अगर अपनी कार है, आपका जहां मन करे गाड़ी को रोक लो, आपका जहां मन करे वहां खरीदारी करने लग जाओ, आपका मन करे आप दो मिनट के लिए पानी पीने लग जाओ। That is the privilege which which you will get in a private cloud. वहां पे कंट्रोल ज्यादा है, आप जैसे चाहते हैं चीजों को कंट्रोल कर सकते हैं। बट public cloud में वो अपनी पॉलिसी के हिसाब से चलेगा, एज्योर आपके हिसाब से नहीं चलेगा, आपको एज्योर के हिसाब से चलना पड़ेगा। हर जो भी बंदा एज्योर को इस्तेमाल करेगा उनको एज्योर के जो रिसोर्सेज हैं, जो एज्योर ने पॉलिसी बनाई है, उनको फॉलो करना पड़ेगा। एज्योर नहीं उनको फॉलो करेगा कि उनके हिसाब से अलग से बना के देगा। एज्योर ने तो बना दिया जो उसको बेस्ट लगा। जैसे दिल्ली मेट्रो बना दी गई, सबके लिए बना दी गई, अब उसमें आप लाख कमियां बताएं लेकिन लोग तो इस्तेमाल कर ही रहे हैं ना। तो ऐसे ही एज्योर भी है, एज्योर को एक प्रॉपर तरीके से बनाया गया है, दुनिया उसको इस्तेमाल कर रही है, पॉपुलर क्लाउड है। तो और वो किसका क्लाउड है, किस कंपनी का है? माइक्रोसॉफ्ट का है, ठीक है, माइक्रोसॉफ्ट का क्लाउड है एज्योर। हालांकि ये थोड़ा लेट आया, ए डब्ल्यू एस के बाद आया, लेकिन अभी मार्केट में ठीक ठाक इसका आ, जो है शेयर हो रहा है, राइट। तो दोस्तों ये है जी public और Private की कहानी। अब आते हैं हाइब्रिड पे। हाइब्रिड का मतलब क्या था? हाइब्रिड कुछ नहीं है, हाइब्रिड का मतलब है कि मेरी एक कंपनी है फॉर एग्जांपल एच डी एफ सी, और एच डी एफ सी के अंदर मैं दो तरह का डेटा मेरे पास है, एक है कस्टमर डेटा और एम्प्लॉय डेटा, और दूसरी तरफ एक डेटा है मेरे पास general data, day to day का डेटा हो गया, सेल्स का डेटा हो गया, इस तरह का डेटा। तो मैं क्या करूंगा, मैं ये चाहता हूं कस्टमर का डेटा और एम्प्लॉय का डेटा बहुत कॉन्फिडेंशियल है और मैं इसमें रिस्क नहीं लेना चाहता, तो मैं कहता हूं इसके लिए मैं अपना Private cloud बनाऊंगा और उस Private cloud में ये इंफॉर्मेशन मैं अपने कंट्रोल में रखूंगा। और बाकी नॉर्मल डेटा के लिए, नॉर्मल कामों के लिए मैंने कहा कि मैं एज्योर यानी कि public cloud का इस्तेमाल करूंगा और वहां से इन चीजों को यूज करूंगा। अब इसमें एक कॉन्ट्राडिक्शन ये आएगा कि सर इसका मतलब तो ये हो गया कि public cloud फिर कॉन्फिडेंशियल चीजों के लिए यूज ही नहीं किया जाता। ऐसा बिल्कुल नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगे, अगेन फिर वही बात आ गई, मेट्रो और कार।
भाई जो कार कार को अफोर्ड कर सकते हैं वो ही इस ऑप्शन के बारे में सोचेंगे। जिन लोगों के पास कार अफोर्ड करने का ऑप्शन ही नहीं है, वहाँ सिक्योरिटी तो बहुत बाद की बात है, उनके पास ऑप्शन ही सिर्फ ये है कि वो मेट्रो का इस्तेमाल करें, public ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल करें। और ऐसा नहीं है कि हर बंदे की जेब कट जाती है मेट्रो में जाने से, लोग तो 20-20 साल से सफर कर रहे हैं और आज तक एक रुपया चोरी नहीं हुआ, ऐसे भी लोग हैं। तो कहने का मतलब यह है दोस्तों कि ऐसा नहीं है कि public cloud कोई सेफ नहीं है आपके कॉन्फिडेंशियल डेटा के लिए या कुछ ऐसा, हंड्रेड परसेंट सेफ है, हंड्रेड परसेंट सेफ है, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप प्रॉपर सिक्योरिटी लगा सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं, लेकिन फिर भी अगर किसी का बजट है कार को अफोर्ड करने का तो वो लेगा, उसको पता है मेरे पास पैसा है मैं ले सकता हूं, वो ले लेगा कार को। ऐसे ही जो बड़ी कंपनी होती है वो अपना एक Private cloud बना लेती है, वो कहती है कि भाई ठीक है हम रिस्क नहीं ले सकते, हम अपना एक Private cloud भी बनाकर रख लेते हैं वर्स्ट कंडीशन के लिए, तो वो बना सकते हैं। जिनका बजट है वो बनाएँगे, बट जो स्टार्टअप्स है, स्टार्टअप्स है क्या वो अफोर्ड कर सकते हैं Private cloud? वो अफोर्ड नहीं कर सकते। तो उनके लिए क्या बेहतर है? उनके लिए बेहतर है कि वो public cloud का इस्तेमाल करें।